हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी ये worksheet दिनांक 13 April 2021 के लिए है, जिसका टॉपिक है अनोखी पहेलियाँ संख्या दीवार। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। बच्चों, सबसे पहले सभी अपना यहाँ नाम लिखेंगे और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। शिखा को पहेलियाँ हल करना बहुत पसंद है, इसलिए उसकी मम्मी ने उसे पहेलियों की एक किताब भेंट की। वह एक पहेली को हल करने की कोशिश कर रही है जिसमें एक अनोखी दीवार बनी हुई है। दीवार की प्रत्येक ईंट पर संख्या लिखी हुई है। उसकी मम्मी ने समझाया कि ऊपर की ईंट पर लिखी संख्या नीचे की ईंटों पर लिखी दो संख्याओं का योग है, जैसा कि तीर द्वारा दिखाया गया है। यहाँ पर बच्चों समझेंगे सभी। फोर और टू कितने होते हैं? सिक्स। सिक्स और फोर कितने होते हैं? टेन। एट और सिक्स कितने होते हैं? फोर्टीन। अब ऐसे ही सिक्स और टेन कितने होते हैं? सिक्सटीन। टेन और फोर्टीन कितने होते हैं? ट्वेंटी फोर। सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर कितने होते हैं? फोर्टी। तो इसी तरीके से ये पहेलियाँ करनी हैं। शिखा को अब इस प्रकार की पहेली को सुलझाने में मज़ा आ रहा था। इसी प्रकार की कुछ पहेलियाँ नीचे दी गई हैं, आइए इन्हें हल करने में शिखा की मदद करते हैं। यहाँ पर है बच्चों संख्या five, ten, fifteen, twenty. Five और टेन को प्लस करेंगे फिफ्टीन, टेन और फिफ्टीन को प्लस करेंगे ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी को प्लस करेंगे थर्टी फाइव। अब यहाँ पर फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव को प्लस करेंगे तो कितना होगा? फोर्टी। ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव को प्लस करेंगे तो कितना होगा? सिक्सटी। अब सिक्सटी और फोर्टी को प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा? हंड्रेड। अब है नेक्स्ट, यहाँ पर संख्या है सेवन, सेवनटीन, फोर्टी टू। तो बच्चों हमें क्या करना है, सेवन और सेवनटीन को प्लस करेंगे तो कितना होगा? Twenty four. अब इधर है फोर्टी टू, ऊपर है सिक्सटी एट। अब हमें फोर्टी टू में कितने अंक जोड़ने हैं कि सिक्सटी एट हो जाए, तो हम फोर्टी टू में ट्वेंटी सिक्स को प्लस करेंगे तब हमारा योग कितना होगा? Sixty eight. अब सेवनटीन और ट्वेंटी सिक्स को हम प्लस करेंगे तो कितना होगा? Forty three. अब ऐसे ही ट्वेंटी फोर और फोर्टी थ्री को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? Sixty seven. फोर्टी थ्री और सिक्सटी एट को प्लस करेंगे, फोर्टी थ्री और सिक्सटी एट को प्लस करेंगे तो कितना होगा? One hundred eleven. अब सिक्सटी सेवन और वन हंड्रेड इलेवन को प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा? One hundred seventy eight. अब है अगली पहेली, यहाँ पर संख्या है थर्टी वन, सिक्सटी फाइव और फोर्टी। तो अब हमें क्या करना है, सिक्सटी फाइव और फोर्टी को हम प्लस करेंगे तो कितना होगा? One hundred five.
अब यहाँ पर संख्या है एट्टी एट। अब हमें सिक्सटी फाइव में कितनी संख्या प्लस करनी है कि हमारा जो योग हो दो संख्याओं का एट्टी एट हो। तो यहाँ पर हम कितनी संख्या प्लस करेंगे? ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री और सिक्सटी फाइव कितने होंगे? Eighty eight. यहाँ पर होगा थर्टी वन और ट्वेंटी थ्री को प्लस करेंगे तो कितना होगा? Fifty four. अब फिफ्टी फोर और एट्टी एट को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? One hundred forty two. One hundred five और एट्टी एट को प्लस करेंगे तो कितना होगा? One hundred ninety three. अब वन हंड्रेड फोर्टी टू और वन हंड्रेड नाइन्टी थ्री को प्लस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा? Three hundred thirty five. यहाँ पर है संख्या सेवेंटी सिक्स और यहाँ पर है नाइन्टी टू। अब यहाँ पर संख्या ऊपर दी गई है नाइन्टी नाइन। अब हम सेवेंटी सिक्स में कितने प्लस करेंगे हमारा योग नाइन्टी नाइन हो, तो हम सेवेंटी सिक्स में ट्वेंटी थ्री प्लस करेंगे तो हमारा योग होगा नाइन्टी नाइन। अब यहाँ पर कोई संख्या नहीं है, यहाँ भी हमें लिखनी है। अब यहाँ पर है नाइन्टी टू और योग है दो संख्याओं का वन हंड्रेड थर्टी फाइव। तो हम नाइन्टी टू में कितनी संख्या प्लस करेंगे हमारा योग वन हंड्रेड थर्टी फाइव बैठे, तो हम नाइन्टी टू में फोर्टी थ्री प्लस करेंगे तो कितना योग होगा? One hundred thirty five. अब ट्वेंटी थ्री और फोर्टी थ्री को प्लस करेंगे तो कितना होगा? Sixty six. अब यहाँ पर नाइन्टी नाइन और सिक्सटी सिक्स को प्लस करेंगे one hundred sixty five, sixty six और वन हंड्रेड थर्टी फाइव को प्लस करेंगे टू हंड्रेड वन। अब वन सिक्स फाइव और टू जीरो वन को प्लस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा? Three hundred sixty six. बच्चों, अब आप भी इसी प्रकार की अपनी एक संख्या दीवार बनाकर उसे हल करने की कोशिश कीजिए। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.